achi patni kaise bane, अच्छी पत्नी में क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, आज के अपनी इस वीडियो में हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। देखो, हर कोई अच्छी वाइफ बनना चाहता है, हर कोई अपने husband को सपोर्ट करना चाहता है, लेकिन उसके बाद भी काफ़ी एफर्ट्स देने के बाद भी कुछ तो कहीं तो कमी रह जाती है, जो कि husband wife के बीच में बहुत झगड़े होते हैं या रिश्ता उतना स्मूथ नहीं चल पाता जितना कि हम एक्सपेक्ट करते हैं या हम उसको चलाना चाहते हैं। उसके लिए आपके अंदर क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, क्या वो विशेषताएं आपके अंदर हैं या नहीं हैं, इन बातों को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली गलती जो कि हम लोग अक्सर कर जाते हैं और हमें एज अ गुड वाइफ नहीं करनी चाहिए, वो है अपने मायके वालों के सामने अपने husband का अपमान करना। जी हाँ, अगर आप ऐसा करते हैं कि मान लो आपके घर में कुछ भी चीज़ हुई है या आपके husband में कोई भी कमी है, जो कि हर इंसान में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी होती है, उस कमी को अगर आप बार-बार अपने मायके वालों के सामने बताओगे और अपने husband के सामने बताओगे, सपोज कि आपकी मदर हैं या आपके भाई हैं या पापा हैं, जो भी हैं, उनके सामने आप ये चीज़ बताओगे कि इनके अंदर तो ये कमी है या ये तो ऐसे करते हैं तो वैसे करते हैं, तो ऑब्वियसली उनको अच्छा नहीं लगेगा, जो कि एक बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है, आपके रिश्ते को बिगाड़ता है, आपकी जो आपसी अंडरस्टैंडिंग है उसको बिगाड़ता है। तो ये काम आपको कभी भी नहीं करना है। दूसरा, आपके husband की जो भी अर्निंग है, जितनी भी अर्निंग है, कभी भी उसको लेके ताना नहीं मारना चाहिए। अक्सर वाइफ क्या करते हैं कि मान लीजिए आपके husband है, महीने का दस हज़ार रुपये कमाते हैं, आपके बहन के husband या आपके भाई या और कोई अड़ोसी पड़ोसी या आपके कोई फ्रेंड उनसे ज़्यादा अर्निंग करते हैं, तो आप वो कंपैरिजन बार-बार करते हैं कि देखो मेरा भाई तो ये कर रहा है या मेरे जीजा जी तो ये कर रहे हैं, तुम ऐसा कर रहे हो। तो ये जो अर्निंग का जो आप ताना मारते हो ना, बार-बार जो बातें सुनाते हो उनकी अर्निंग को लेके, ये आपकी इमेज को बहुत ही ख़राब कर देते हैं। और अच्छी वाइफ में ये क्वालिटी बिल्कुल नहीं होती है, यानी कि वो ऐसा काम कभी नहीं करती है जो कि उनके husband की रिस्पेक्ट को लात मारे। तो कभी भी आपको ये चीज़ नहीं करनी है, बल्कि आपको उनको सपोर्ट करना है। अगर उनकी अर्निंग कम है तो आप देखो कि आप कैसे उनको सपोर्ट कर सकते हो। अगर आप किसी भी तरीके से, आ, उस लायक नहीं हो या आप सपोर्ट कर ही नहीं सकते, सर्कमस्टांसेस इस तरीके के हैं, जो भी उनका अर्निंग है उसी में ही आप अपना घर खर्च चलाइए, उसी में ही आप सेविंग कीजिए और देखिए कि कैसे आप उतने ही पैसे में अपनी लाइफ को अच्छी तरीके से स्पेंड कर सकते हैं। तीसरा, अच्छी वाइफ की सबसे बड़ी क्वालिटी होती है कि अगर कभी भी आपके घर में किसी भी चीज़ को लेके मतभेद हो जाता है, यानी कि आपका सोचना कुछ और है, husband का सोचना कुछ और है, तो कभी भी वो उन चीज़ों पे झगड़े नहीं करते, बात-बात पे झगड़े और जिद नहीं पकड़ते कि नहीं मैं ही सही हूँ, आप ही गलत हो या आपको ही मेरी बात माननी पड़ेगी। ये जो इस तरीके का जिद्दी नेचर होता है ना, वो एक अच्छी वाइफ की क्वालिटी नहीं होता है। अगर कभी भी मतभेद हो जाता है किसी भी चीज़ को लेके, अगर आप दोनों के विचार अलग-अलग हैं, तो बैठ के पोलाइटली उस मुद्दे पे बात कीजिए, खुल के अपनी राय रखिए, अपने विचार रखिए कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो क्यों सोच रहे हैं और वो ऐसा सोच रहे हैं तो क्यों सोच रहे हैं।
अगर आप आराम से, संयम से, सुकून से बैठ के बात करेंगे ना, तो आपको एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू पता चलेंगे, कैसे उस चीज़ को आप इम्प्रूव कर सकते हो, कौन गलत है कौन सही है। अगर दोनों सही हैं तो कहाँ पे वो लैक आ रहा है जिसकी वजह से ये मतभेद हो रहा है, वो चीज़ें आप आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। वहीं अगर आप उस चीज़ को लेकर झगड़ोगे, जिद पकड़ के बैठ जाओगे, उनकी सुनोगे ही नहीं, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि अगला बंदा सोच क्या रहा है। तो उससे क्या होगा, आपका जो झगड़ा है वो बढ़ता जाएगा, झगड़ा बढ़ेगा, relationship खराब होगा, अच्छी वाइफ तो फिर आप अपने आप को कह ही नहीं पाओगे। अगर खुद को एक अच्छी वाइफ बनाना है तो आपके अंदर संयम और सहनशीलता होना बहुत ज़रूरी है, और एक कम्युनिकेशन जो होना चाहिए ना, पॉजिटिव कम्युनिकेशन, वो आपको हमेशा बना के रखना है। चौथी जो एक गलती मैक्सिमम वाइफ करते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो एक इमेज है ससुराल में वो ख़राब होती है, वो होता है कि अगर ससुराल में कोई भी छोटी बड़ी बात हो जाए, देखो हर घर में कुछ ना कुछ छोटा मोटा तो चलता ही रहता है, ऐसा तो कोई घर शायद ही दुनिया में होगा कि कभी कोई झगड़ा या मनमुटाव मतभेद कभी हुआ ही नहीं, ऐसा तो नहीं होता है। परिवार है, कुछ ना कुछ बातें होती रहती है। अगर आप अपनी हर छोटी-छोटी बात को अपने मायके में फ़ोन करके बताते हैं, जाके बताते हैं, या हर बात में उनको इन्वॉल्व करते हैं, ये भी अच्छा नहीं होता है। आपके रिश्ते आपके husband के साथ भी बिगड़ जाते हैं और ससुराल वालों के साथ भी बिगड़ जाते हैं। तो कभी भी अपने ससुराल के झगड़ों को अपने मायके में लेके ना जाएं, जितना हो सके वहीं के वहीं सुलटाने की कोशिश करें, क्योंकि जो आपके मायके वाले हैं ना, वो सिर्फ आपका पक्ष सुनेंगे, उनको पूरी बात पता ही नहीं रहेगी कि एक्चुअली में हो क्या रहा है या दिक्कत कहाँ पे है। वाकई में अगर बहुत ही ख़राब कंडीशंस हैं, बहुत ही ज़्यादा कुछ आपके ऊपर अत्याचार हो रहा है, तो बात बिल्कुल अलग है, फिर आपको ज़रूर बताना चाहिए। लेकिन हर छोटे बड़े झगड़े को जाके अपने मायके में बताना और उनसे हर चीज़ में सलाह लेना वो सही नहीं होगा। बल्कि आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करो, खुद से सोचो कि ये जो कंडीशंस बनी है कैसे आप उनको सुधार सकते हो, बैठ के बात करो, उसका समाधान खुद से ढूंढने की कोशिश करो, ना कि बात बात पे अपने मायके वालों को इन्वॉल्व करो। पांचवा और सबसे ज़रूरी tips जो कि आपको एक अच्छी वाइफ भी बनाएगा, एक अच्छी बहू भी बनाएगा और ससुराल में जितने भी लोग आपके हैं सबके साथ में आपके रिश्तों को बना के रखेगा, वो तब जब आप सबका सम्मान करोगे। जितने भी लोग आपके ससुराल में, आप में सब काफ़ी लोग कहेंगे कि हम तो बहुत सम्मान करते हैं लेकिन वो लोग हमारा सम्मान नहीं करते। तो please give time to your relationship, अपने रिश्तों को टाइम दो। एकदम से सारी चीज़ें नहीं होती हैं। अपनी तरफ से आप हमेशा सही रहो तो एक टाइम ऐसा ज़रूर आएगा कि सब लोग आपको भी रिस्पेक्ट देंगे। अगर आप चाहते हो कि एक दिन, दो दिन, चार दिन में सारी चीज़ें बढ़िया से हो जाएं तो ऐसे नहीं होता है। अपनी तरफ से अपने हर रिश्ते को सम्मान दो। अगर आपके जो इन लॉज हैं, सपोज़ मान लिया कि वो बहुत ज़्यादा ओल्ड ख्यालात के हैं, बहुत पुरानी बातें सोचते हैं, पुराने रूल्स को आपसे फॉलो कराना चाहते हैं, तो एक बार करके देख लो, उनके हिसाब से चल के देख लो। अगर समझ में आता है, आपको लगता है कि चीज़ें ठीक हैं तो ठीक है, वरना एकदम से अगर आप चीज़ों को बदलने की कोशिश करेंगे या अपने हिसाब से सारी चीज़ें चलाने की कोशिश करेंगे तो आपके रिश्ते बिगड़ जाएंगे। और जब आप अपने ससुराल वाले को रिस्पेक्ट नहीं करोगे, अपने इन लॉज को रिस्पेक्ट नहीं करोगे, जो आपके घर में ससुराल में और लोग हैं उनको रिस्पेक्ट नहीं करोगे, तो कभी भी आपका रिश्ता आपके husband के साथ में स्मूथ नहीं चल सकता। अगर husband के साथ में रिश्ता मजबूत चाहिए ना, तो अपने इन लॉज के साथ में भी रिश्ता मजबूत बनाना बहुत ज़रूरी है। तो कभी भी ये ना सोचें कि मेरा रिश्ता सिर्फ इस आदमी के साथ है तो मुझे इसी के साथ में सारी चीज़ें लेके चलनी है, ये लोग जो मर्जी कहें मुझे नहीं सुनना।
इस तरीके से अगर आप सोचोगे ना तो कभी भी आपका रिश्ता बेटर नहीं होगा। तो रिश्तों को बेटर बनाने के लिए इन पांचों पॉइंट्स पे काम कीजिए, डेफिनेटली आप एक अच्छी वाइफ प्रूव होंगी। आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इस तरीके का और कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।